So today in this video we are going to learn everything about profit and loss account. Profit and loss account के बारे में बेसिक टू एडवांस सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। अगर आपको Profit and Loss Account को एकदम इजीली समझना है तो आपको इन सात पॉइंट के थ्रू जाना पड़ेगा, जो कि है trading account, income and expenditure account, profit and loss account, gross profit, net profit, gross profit ratio and net profit ratio. अब अगर आप इन सात पॉइंट को समझ जाते हैं तो आप Profit and Loss Account को बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं और Profit and Loss Account जो है वो समझने में ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको Profit and Loss Account के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा। वीडियो को शुरू करेंगे उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ में बेल आइकन को भी जरूर टर्न ऑन करें ताकि इसी तरह के और वीडियोज़ आप देखते रहें। साथ ही साथ में आप हमें WhatsApp channel and Telegram channel पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। So now without wasting any time let's start the video. Alright, as I said earlier कि आपको केवल सात पॉइंट को समझना है Profit and Loss Account को समझने के लिए। तो हम शुरू करेंगे पॉइंट नंबर वन से। पॉइंट नंबर वन है हमारा Trading Account. Trading Account क्या होता है इसको समझते हैं। देखिए, ट्रेडिंग जो है वो हमारा एक इंग्लिश वर्ड है और ट्रेडिंग का हिंदी में अर्थ होता है व्यापार करना। और इस वर्ड को और ज़्यादा आसानी से समझना अगर आप चाहते हैं तो इसका मतलब होता है माल खरीदना और बेचना। यानी एक व्यक्ति माल खरीद कर बेचने से जो प्रॉफिट अर्न करता है उसको व्यापार करना कहते हैं और व्यापार करना इसको इंग्लिश में ट्रेडिंग कहते हैं। Now come to the profit and loss account. जो हमारा Profit and Loss Account होता है वो दो भागों में डिवाइड होता है। जो हमारा पार्ट वन है वो अपर पार्ट होता है, जो पार्ट टू है वो लोअर पार्ट होता है। अब हम इस पार्ट को देखते हैं। जो हमारा पार्ट वन है सबसे पहले उसके बारे में बात करते हैं। बेसिकली यहाँ पर जो आंकड़े दिए हुए हैं वो आंकड़े क्या कहते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ परचेज अकाउंट यानी माल की खरीद, और इधर आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ सेल्स अकाउंट यानी माल की बिक्री, यानी माल खरीदना और बेचना। तो बेसिकली जो हमारा अपर पार्ट है Profit and Loss Account का, उसमें माल की खरीद और बिक्री की डिटेल होती है, यानी एक प्रकार से ट्रेडिंग की डिटेल। इसलिए इस पार्ट को Trading Account कहते हैं, जिसका मतलब होता है कितना माल खरीदा, कितना बेचा और उससे कितना प्रॉफिट अर्न किया, इसको बोलते हैं Trading Account. ये हो गया हमारा point number one trading account, जो कि बहुत ही ईजी है समझने में। अब हम बात करेंगे पॉइंट नंबर टू की, जो कि है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। व्यापार में होने वाले अन्य खर्चों एवं आय का लेखा जोखा जिस अकाउंट में होता है उसको इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट कहते हैं। एज I said कि जो हमारा Profit and Loss Account होता है वो दो भागों में होता है। जो पार्ट वन है वो तो हमारा हो गया Trading Account. अब जो हमारा पार्ट टू है या लोअर पार्ट है उसमें क्या डिटेल होती है, क्या आंकड़े होते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ इनडायरेक्ट इनकम यानी व्यापार में होने वाले अन्य प्रकार की आय, और यहाँ पर लिखा हुआ है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस यानी व्यापार में होने वाले अन्य प्रकार के खर्चे।
एक व्यक्ति जब व्यापार करता है, माल खरीदता है और बेचता है तो उसे प्रॉफिट होता है। प्रॉफिट होने के साथ साथ उसमें व्यापार में कई अन्य प्रकार के खर्चे भी होते हैं और कई अन्य प्रकार की आय भी होती है। और ऐसे अन्य प्रकार की आय और खर्चों का लेखा जोखा जिस रिपोर्ट में होता है उसको इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट कहते हैं। यानी ये वाला जो अकाउंट है वो हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट कहलाएगा। तो पार्ट वन हमारा हो गया trading account और पार्ट टू हमारा हो गया इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट। ये हमारा पॉइंट नंबर टू जो है कंप्लीट होता है। अब हम बात करेंगे पॉइंट नंबर थ्री जो कि है Profit and Loss Account. तो इतनी देर से हम Profit and Loss Account के बारे में ही बात कर रहे थे, लेकिन Profit and Loss Account के बारे में आपको एक बात ये जान लेनी जरूरी है कि Profit and Loss Account दो तरह की रिपोर्ट से मिलकर के बनता है। जो पहली रिपोर्ट होगी वो होगी Trading Account, यानी जिसमें व्यापार में जो भी माल खरीदा और जो भी माल बेचा और उससे जो भी प्रॉफिट अर्न किया उसकी डिटेल होगी। और साथ ही साथ में ये भी डिटेल होगी कि उसी व्यापार में जो अन्य प्रकार की इनकम है या अन्य प्रकार के खर्चे हैं उनकी डिटेल भी जिस रिपोर्ट में होगी। ये दोनों ही रिपोर्ट मिलकर के profit and loss account report बनाते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास ऐसी कोई रिपोर्ट है जिसमें केवल अपर पार्ट्स की डिटेल है, यानी कितना माल खरीदा और कितना माल बेचा, तो वो Profit and Loss Account नहीं होगा, वो Trading Account होगा। या फिर आपके पास में ऐसी कोई रिपोर्ट है जिसमें केवल लोअर पार्ट्स की रिपोर्ट्स है, यानी इस व्यापार में कितने अन्य खर्चे हुए हैं या कितनी अन्य आय हुई है, तो वो भी Profit and Loss Account नहीं होगा, वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट होगा। ये दोनों ही रिपोर्ट आपको जहां पर एक साथ देखने को मिल जाती है, यानी जिसमें ट्रेडिंग की भी डिटेल है और जिसमें इनकम एंड एक्सपेंडिचर की भी डिटेल है, तो वो Profit and Loss Account कहलाता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये हो गया हमारा point number three, profit and loss account. Point number four में हम समझेंगे ग्रॉस प्रॉफिट यानी सकल लाभ को, और ये भी बहुत आसान है समझने में। यहाँ पर लिखा हुआ है व्यापार करने से होने वाला जो प्रॉफिट होता है उसको ग्रॉस प्रॉफिट कहते हैं। वो कैसे? ले सपोज कि एक व्यक्ति ने एक हज़ार रुपये का एक माल खरीदा और उसे बारह सौ रुपये में बेच दिया। तो यहाँ पर व्यापारी ने क्या किया, व्यापार किया, यानी माल खरीदा और उसे बेच दिया। और माल खरीद कर बेचने से उसने जो प्रॉफिट अर्न किया दो सौ रुपये, इसको कहते हैं जीपी यानी ग्रॉस प्रॉफिट, यानी व्यापार करने से होने वाला प्रॉफिट। तो यहाँ पर एक व्यापारी ने हजार रुपये का माल खरीदा, बारह सौ में बेच दिया, उसने व्यापार किया और व्यापार करने से जो प्रॉफिट उसको मिला उसको ग्रॉस प्रॉफिट यानी जीपी कहते हैं। ये है हमारा पॉइंट नंबर फोर जो कि बहुत ही आसान है। अब पॉइंट नंबर फाइव में हम समझेंगे नेट प्रॉफिट क्या होता है, यानी शुद्ध लाभ। देखिए ये जरूरी नहीं है कि एक व्यापारी माल खरीद करके सीधा ही उसको बेच सकता है, तो उसको माल बेचने के लिए कई प्रकार के खर्चे करने पड़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल स्टाफ रखना पड़ता है, स्टाफ को सैलरी देनी पड़ती है, उसके एडवर्टाइजमेंट भी करना पड़ सकता है, प्रमोशन भी करना पड़ सकता है, किसी को कमीशन भी देना पड़ सकता है, अगर दुकान किराए पर है तो रेंट देना पड़ सकता है, बिजली का बिल है, चाय पानी के खर्चे हैं, तो इस प्रकार के काफ़ी सारे खर्चे होते हैं। तो ओवरऑल शुद्ध लाभ किसको कहते हैं? व्यापार की, व्यापारी की सभी अन्य खर्चों को घटाने के बाद में जो प्रॉफिट बचता है उसको नेट प्रॉफिट यानी शुद्ध लाभ कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि एक व्यापारी ने एक हज़ार रुपये का एक माल खरीदा था और उसको बारह सौ रुपये में बेच दिया, तो उसको जीपी यानी ग्रोस प्रॉफिट तो जो हुआ वो दो सौ रुपये का हुआ व्यापार करने से जीपी। बट उसने स्टाफ भी रखा हुआ था, या मान लीजिए दुकान किराए पर ले रखी थी, या मान लीजिए कोई प्रमोशन किया या एडवर्टाइजमेंट किया, तो उसके मान लीजिए कि उसने सौ रुपये दुकान का रेंट दे दिया, यानी उसका सौ रुपये दुकान रेंट का खर्चा हो गया। तो अब दो सौ रुपये उसका कुल प्रॉफिट था, सौ रुपये उसने दुकान रेंट का दे दिया, तो अब जो पीछे प्रॉफिट बचा सौ रुपये, इसको एनपी यानी नेट प्रॉफिट कहते हैं। यानी जो भी खर्चे होंगे उनको निकालने के बाद में जो प्रॉफिट बचेगा उसको नेट प्रॉफिट या फिर शुद्ध लाभ कहते हैं। अब हम पॉइंट नंबर सिक्स में ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो के बारे में समझेंगे। ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो क्या होता है और उसको कैसे निकाला जाता है। आपने व्यापार करके यानी जितने रुपए का भी माल आपने बेचा है उस पर जितना प्रॉफिट हुआ है उसका परसेंटेज ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो कहलाता है। वो कैसे, एग्जाम्पल के जरिए आप समझ जाएंगे। इसका फॉर्मूला क्या है? इसका फॉर्मूला ये ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो निकालने का, आपका जो टोटल ग्रॉस प्रॉफिट है उसमें आपको डिवाइड करना है टोटल सेल को और मल्टीप्लाई कर देना है हंड्रेड से। वो कैसे, यहाँ पर आपके सामने एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, यहाँ पर ग्रॉस प्रॉफिट जो हुआ है वो है इक्कीस लाख छप्पन हजार दो सौ तेईस रुपये का, जो मैंने यहाँ पर लिख दिया। ठीक है, आफ्टर that इस व्यापार में जो टोटल सेल हुई है वो हुई है तीन करोड़ तीन लाख अड़सठ हजार छह सौ पैंतालीस रुपये की, जो कि मैंने यहाँ पर लिख दिया यानी डिवाइड कर दिया, और इसको यहाँ पर मैंने मल्टीप्लाई कर दिया हंड्रेड से, तो मेरा आंसर आया सेवन पॉइंट वन जीरो परसेंट। इसको बोलते हैं जीपी रेशियो यानी ग्रॉस प्रॉफिट का अनुपात। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये कि मेरी जो टोटल सेल है तीन करोड़ तीन लाख अड़सठ हजार छह सौ पैंतालीस, इसका सेवन पॉइंट वन जीरो परसेंट मुझे ग्रॉस प्रॉफिट हुआ है, यानी मेरा व्यापार मुझे सालाना सेवन पॉइंट वन जीरो परसेंट का प्रॉफिट दे रहा है। इसको बोलते हैं ग्रॉस प्रॉफिट। और ये है हमारा last point, net profit ratio. जिस तरीके से ग्रॉस प्रॉफिट का रेशियो निकाल सकते हैं उसी तरह हम नेट प्रॉफिट का भी रेशियो निकाल सकते हैं, और उसका भी सेम फॉर्मूला है। फॉर्मूला यही है कि आपको नेट प्रॉफिट में, नेट प्रॉफिट में डिवाइड करना है टोटल सेल्स का, जिसको मल्टीप्लाई कर देना है हंड्रेड से। तो यहाँ पर आप प्रॉफिट एंड लॉस में देखेंगे हमारा नेट प्रॉफिट जो हुआ सारे खर्चे निकालने के बाद में वो सत्रह लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकतीस रुपये का, जो हमने यहाँ पर लिख दिया। और अगेन हमारी जो टोटल सेल है यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि है तीन करोड़ तीन लाख अड़सठ हज़ार छः सौ पैंतालीस रुपये की, इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया हंड्रेड से, तो हमारे पास में आंसर आता है फाइव पॉइंट एट टू परसेंट।
इसका मतलब ये है कि हमारे व्यापार में जो हमने पूरे साल तीन करोड़ तीन लाख रुपए की सेल की, उसका 5.82 परसेंट हमें नेट प्रॉफिट हुआ है, यानी सारे खर्चे निकालने के बाद में हमारा जो नेट प्रॉफिट बचता है वो है 5.82 परसेंटेज का। तो ये तो हो गया हमारा ग्रोस प्रॉफिट और ग्रोस प्रॉफिट का रेशियो, और ये हो गया हमारा नेट प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट का रेशियो। नाउ जाते जाते आप एक चीज़ पर और बात कर लेते हैं कि ये हमारे लिए क्यों मायने रखता है, ये जो प्रॉफिट रेशियो है वो हमारे लिए क्यों मायने रखता है। Let's suppose कि ये कंपनी है जिसने मार्च 2024 में 5.82% का नेट प्रॉफिट किया, इसका 5.82% नेट प्रॉफिट हुआ। अब मान लीजिए अगले साल इसकी सेल और बढ़ जाती है, मान लीजिए इसकी 10 करोड़ रुपए सेल हो जाती है, तो 10 करोड़ रुपए से 5.82% निकालते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना अमाउंट हो सकता है। तो ऐसे में व्यापारी क्या करते हैं कि टैक्स को बचाने के लिए जो नेट प्रॉफिट है उसको घटा देते हैं, यानी मान लीजिए 10 करोड़ रुपए अगर उनकी सेल हुई है तो उसको घटा इसलिए देते हैं ताकि वो इनकम टैक्स से बच सके। मान लीजिए कि उसने अगले साल 5.82% ग्रॉस प्रॉफिट ना शो करके 1.25% ऐसा कुछ ग्रॉस प्रॉफिट शो कर दिया, तो ये जो इतना ज़्यादा डाउनफॉल एक ही साल में है, ये सस्पेंस वाला मसला है। यानी यहाँ पर ये क्लियरली ये देखा जा सकता है कि ये व्यापारी टैक्स बचाने के लिए अपना ग्रॉस प्रॉफिट का रेशियो जो है उसको गिरा रहा है, यानी यहाँ पर ये प्रॉफिट बचा रहा है। एक ही साल में जो व्यापारी अपने व्यापार से 5.82% का नेट प्रॉफिट कर रहा था, वो एक ही साल में 1.25% पर कैसे आ गया। तो इसलिए ग्रेस ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट रेशियो को मेंटेन करना जरूरी है। एकदम से डाउन नहीं किया जा सकता, एकदम से बहुत ज़्यादा ऊपर भी नहीं किया जा सकता, वरना ये सस्पेंस वाला मैटर होता है, यानी आप नज़रों में आ सकते हो, आपके पास में स्क्रूटनी का केस आ सकता है। तो ये है हमारा profit and loss account, जो कि मैंने आपको एकदम ईजीएस्ट मेथड में इस पीपीटी के जरिए समझा दिया। उम्मीद करता हूँ कि जो कुछ भी मैंने आपको बताना चाह रहा था वो सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया है और profit and loss account को आप अच्छे से समझ गए हैं। वीडियो अगर आप पसंद आए वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and happy Learny.